ओके स्टुडेंट सो लेट्स स्टार्ट आवर चैप्टर टू सीटीज ओन रिवर बैंक के खिनारे हैं उन सिटीज के बारें पड़ेंगे आपको नीचे कुछ सिटीज के नेम बताए हुए हैं और नेम्स आपको जो रिवर्स के नेम बताए हुए हैं इसके नेम करेक्ट लिखना है जबलपूर की किनारे बसा हुआ है नर्मदा यह जंबल वर्ड है आपको करेक्ट वर्ड में अरेंज करना है तो कौन सा रिवर है नर्मदा यह जो जो गोरखपुर है वो कौन से रिवर के सिचचचच किनारे पर है वह तो आप क्या लिखेंगे रापति आगैं तो आपक्या लिखेंगे रापति आगरा इस सिचचच। ओंड़ बेंगको ओफ डैश ऑक्यों So, आगरा जो है, जो आगरा जो city है, वो कौन से river की किनारे है, situated है, कौन से river की किनारे है, So, right answer is T-A-P-T-I, तापती, okay, the next is Kolkata, is situated on the bank of dash, okay, जो Kolkata, जो city है, वो कौन से river की किनारे है, that is Hoogli, spelling of Hoogli is H-O-O-G-L-Y, okay, Hoogli, next is Pune, Pune is situated on the bank of dash, जो Pune है, city, वो कौन से river की किनारे बसा हुआ है, that is Mutha, M-U-T-H-A, okay, क्या होगा, M-U-T-H-A, M-U-T-H-A, the next is, एहमदाबाज is situated on the bank of dash, जो एहमदाबाज जो city है, वो कौन से river की किनारे बसा हुआ है, that is Sabarmati, okay, so, spelling of Sabarmati is S-A-B-A-R-M-A-T-I, Sabarmati, okay, आपको actually spelling याप पर लिखा हुआ है, river का, बट वो jumbole word में है, so, आपको यह rearrange करना है, और उसके correct word लिखना है, the next is, बैंगलूरू is situated on the bank of dash, जो बैंगलूरू जो city है, वो कौन से river की किनारे है, so, that is Vrishabh, V-R-I-S-H-A-B-H-A-V, Vrishabh, okay, next is, लखनाओ is situated on the bank of dash, जो लखनाओ जो city है, वो कौन से किनारे, कौन से river के bank में है, so, that is Gomti, G-O-M-T-I, Gomti, and next is Gualier, Gualier is situated on the bank of dash, जो Gualier city है, वो कौन से river की किनारे है, that is Chambal, okay, so, spelling of Chambal is C-H-A-M-B-A-L, okay, thank you.